तो दोस्तो Redmi Y3 के यूज़स के लिए इंडिया में बहुत ही अच्छी गूड निउस निकल के आचुकिए फाइनली एंड फाइनली काफे लंबे टाइम के बाद इस स्मार्टफोन के लिए शामी ने जिए ऑफिशली एंडुड 10 का जो अपडेट है वो फाइनली रॉल और इसके अपडेट की जो फाइल थी ओर आराउंड 1.9 GB गी थी और इसमें आपको फाइनली एंडुड 10 विद एंडुड 10 का जो अपडेट नहीं किया गया है जो कि बागी सभी स्मार्टफोन में आपको लेटेस्ट फीचर के साथ जो है देखने को मिलता है लेकिन इसमें तो जो आपको MIUI 11 के साथ ही Android 10 का जो अपडेट है वो रॉल आउट किया गया है तो यानकि एक तर से आपको Android 10 का तो अपडेट मी गया है हानकि MIUI का तो नहीं मिला मेंद लेकिन फाइनली शाउमी ने कमस्रीचर के यनदोड 10 का जो अपडेट है वो तो रॉल आउट कर दिय तो दोस्तों यह update finally इंडिया में rollout हो चुका है हालिकि कुछ users को अभी तक दिये अपडेट यह नहीं मिला होगा हालिकि कुछ users को यह मिल चुका है क्योंकि अभी टेस्टिंग में है तो दोस्तों अगर आपको जो है इस update को manually update करना है तो इसकी recovery करूंगा कि अगर आप manually update कर रहे हो तो अपना जो है backup जरूर ले ले डाटा का हालिकि काफी कम cases होते हैं कि जो data होता है वो erase हो जाता है लेकिन फिर भी risk के तौर पर एक तरसे आप अपना backup जरूर ले ले या फिर आप इसके official OTA update का भी wait कर सकते हैं तो जोस्तों कर आप भी इं update रसीव हो चुका था आप भी इसे update को जैपने smartphone में install कर सकते हैं जिसके बाद कुछ नए features आपको Android 10 के Redmi Y3 में देखने को मिल जाएंगे और एक latest OS आपको Android 10 का देखने को मिल जाएगा अगर आपको अभी तक update रसीव नहीं हुआ है तो आप कुछ दिन का wait कर लीजे थोड़ कर दिया गया है उमीद करता हूँ आज की information आपको काफी ज़्याद अच्छी लगी होगी excitement वाली लगी होगी वीडियो पसंद आयो तो इसे like जूर कीजे साथ ही subscribe भीजे हमारे चैनल को ऐसे updates के लिए तो फिर मिलेंगे ऐसी interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए तोस्तों नम कर दो सकार